नमस्कार दोस्तों, GARG BOUTIQUE channel में आपका स्वागत है। दोस्तों आज मैं आपको churidar pajami बनाना बताऊंगी, बिल्कुल लेगिंग की तरह। तो देखिए, इसके लिए मैंने ये कॉटन फैब्रिक लिया है। ये सवा दो मीटर का कपड़ा है और जो इसकी चौड़ाई है वो है इकतालीस इंच की। अब हम इस कपड़े को लंबाई की तरफ से डबल करके रख देंगे। तो देखिए, ये मैंने डबल करके रख दिया है। अब हम इसका एक कोना लेंगे और इसको उठा के इस तरह से दूसरे कोने से मिलाते हुए रखेंगे। तो ये इस तरह से हमें ये तिकोना बनाना है। तो देखिए, इस तरह से मैंने तिकोना कर दिया है। अब ये चार तय में हो गया है। अब जो ये फॉल साइज आ रही है, यहाँ से हम पजामे का निशान लगाएंगे। इसका पूरा नाप मैंने ये सामने लिख दिया है। तो देखिए, सबसे पहले हम नीचे की तरफ से मोहरी का निशान लगाएंगे। तो इसकी जो मोहरी है वो है पाँच इंच की। तो यहाँ पे हम पाँच इंच के इस तरह से निशान लगा लेंगे। अब ये निशान लगाने के बाद नीचे से एक कोना उठाते हुए इस तरह से फोल्ड करेंगे। तो देखिए, हमें ये ऐसे मिलाते हुए बिल्कुल इस तरह से फोल्ड करना है और फिर निशान लगा लेना है। इस तरह से हमारी ये बिल्कुल सीधी लाइन बनती है। तो देखिए, पहले हमारी वो टेढ़ी हो रही थी, अब ये वाली लाइन हमारी बिल्कुल सीधी आ गई है। तो इसको हम स्केल से इस तरह से लाइन बना लेंगे। अब हम चूड़ियों का निशान लगाएंगे। जितनी भी आपको चूड़ी रखनी है, देखिए जैसे मैंने यहाँ पे आठ इंच की चूड़ी रखी है। आप चाहे तो अगर चूड़ी ज़्यादा रखना चाहते हैं दस या बारह या पंद्रह इंच की भी यहाँ से लंबाई ले सकते हैं। तो मैंने यहाँ पे आठ इंच पे निशान लगाया है। अब जो इतना हिस्सा है हमारा ये चूड़ी का बनेगा और ऊपर का हमारे ये मेन लंबाई की मोहरी का निशान है। अब हम इसमें लंबाई का निशान लगाएंगे। तो इसकी जो तैयार लंबाई है वो है अड़तीस इंच की। आपकी जितनी भी तैयार लंबाई है उस हिसाब से यहाँ पे निशान लगा लें। अब ये निशान लगाने के बाद तो देखिए इस तरह से हमें ये दोनों तरफ ऐसे डॉट लगा देने हैं। अब हम स्केल से सीधी लाइन बना लेंगे। तो देखिए, ये निशान बना लिया है। अब ये हमारी पूरी तैयार लंबाई है। अब हम लगाएंगे निशान आसन का। तो आसन का निशान हम हिप के हिसाब से लगाते हैं। तो जितनी भी आपकी हिप है उसे फोर से डिवाइड कर दें और प्लस दो इंच कर दें। तो उस हिसाब से यहाँ पे निशान लगा लें। तो यहाँ पे मैंने ये तेरह इंच पे निशान लगा लिया है। इसी तरह ये दोनों तरफ इस तरह से डॉट लगाते हुए निशान लगा लें और फिर स्केल से लाइन बना लें। तो ये निशान लगाने के बाद अब हम लगाएंगे घुटने का निशान। जहाँ से आप पहनते हैं वहाँ से इंची टेप रखते हुए घुटने तक ले लें। तो जितनी आपकी लंबाई है उस हिसाब से निशान लगा लें। और अगर आपके पास तैयार लंबाई नहीं है तो जिस तरह से मैंने ये फॉर्मूला लिखा है तो उस हिसाब से निशान लगा लें। जैसे कि पूरी अड़तीस की लंबाई का आधा कर लेंगे उन्नीस इंच और उन्नीस में हम नीचे की तरफ दो इंच प्लस कर देंगे तो ये आ जाएगा इक्कीस इंच। तो यहाँ पे हम इक्कीस इंच पे निशान लगाएंगे घुटने का। अब हम पिंडली का निशान लगाएंगे। तो इंची टेप को इस तरह से रखते हुए बिल्कुल हमें बीच में निशान लगाना है। तो ये हमारे पिंडली का नाप हो गया है। अब देखिए जितना इतना नाप है उसी हिसाब से हम आगे भी इंची टेप से इसी तरह से निशान लगा लेंगे, जिससे कि हमारी बिल्कुल सीधी लाइन बने। अब स्केल से हमने ये सीधी लाइन बना दी है।
तो देखिए अब ये आसन का निशान लग गया, ये घुटने का लग गया, ये पिंडली का और ये मोहरी का। अब हम इसकी फिटिंग का निशान लगाएंगे। तो देखिए सबसे पहले हम हिप पे यहाँ पे निशान लगाएंगे। तो जितनी भी हिप है उसको फोर से डिवाइड कर देंगे और प्लस ढाई इंच पे निशान लगा देंगे। तो यहाँ पे मैं साढ़े तेरह इंच पे निशान लगाऊंगी। तो यहाँ पे मैंने ये साढ़े तेरह इंच पे निशान लगा दिया। अब हम लगाएंगे घुटने का निशान। तो घुटना है सोलह इंच का, तो सोलह इंच का आधा हो गया आठ, तो यहाँ पे हम आठ इंच पे निशान लगाएंगे। अब यहाँ पे हम पिंडली का निशान लगाएंगे। पिंडली है हमारी तेरह इंच की, तो उसका आधा साढ़े छः, तो साढ़े छः पे निशान लगा दिया। और ये मोहरी का निशान, अब जितना मोहरी का निशान यहाँ लगाया है इतने ही हम नीचे पाँच इंच पे निशान लगा देंगे। तो यहाँ पे हम स्केल से लाइन बना देंगे। अब देखिए जैसे जैसे ये निशान बने हुए हैं इसी पे इस तरह से स्केल रखते हुए निशान बनाएंगे। तो इस तरह से हमने ये लाइन बना दी है। अब हम एक निशान और लगाएंगे, ये लगाएंगे हम ठाई का। तो यहाँ ऊपर आसन से तीन इंच हम नीचे पे निशान लगाएंगे, फिर यहाँ पे हम ठाई का निशान लगाएंगे। तो ठाई है हमारी तेईस इंच की, तो तेईस का आधा हो गया साढ़े ग्यारह, तो यहाँ पे हम साढ़े ग्यारह इंच पे निशान लगाएंगे। अब हम बिल्कुल हल्की से गोलाई देते हुए यहाँ पे निशान लगाएंगे। चाहे तो आप पहले स्केल से लगा लें और फिर यहाँ से हल्की सी गोलाई दे दें और फिर इस तरह से इस निशानों को ऐसे मिला लें। अब देखिए अब जो हमारा ये ऊपर की तरफ हिप का निशान था तो इसे भी हम ऊपर को यहाँ पे इसी तरह से बिल्कुल सीधी पे ऐसे निशान लगा लेंगे। तो साढ़े तेरह इंच नीचे था, साढ़े तेरह मैंने ऊपर निशान लगा के ये लाइन बना दी है। अब देखिए यहाँ से हमारे ये ऊपर की तरफ ये कपड़ा कम पड़ रहा है, यहाँ पे हम बाद में जोड़ लगाएंगे। तो पहले हम नीचे की तरफ जहाँ पे हमारे ये आसन है यहाँ हम दो इंच आगे की तरफ और बढ़ाएंगे। तो ये मैंने यहाँ पे दो इंच पे निशान लगाया है। ये सभी पजामियों में इसी तरह दो इंच आगे बढ़ाना है। अब यहाँ पे हम हल्की सी ऐसे गोलाई दे देंगे तो ये हमारी म्यानी का काम करेगा। इस तरह से लगाने से हमारे ये बीच में आसन से ना तो खिंचाव आएगा और ये काफ़ी कंफर्टेबल बैठेगा। और फिर नीचे से इसको इस तरह से मिला देंगे। तो देखिए यहाँ ऊपर से भी इस तरह गोलाई लेनी है और नीचे को इस तरह से मिला देना है। अब हम एक या डेढ़ इंच का मार्जिन लेंगे। आपको डेढ़ इंच का या फिर एक इंच का जितना भी मार्जिन रखना है उस हिसाब से निशान लगा लें और फिर इंची टेप से इस तरह से लाइन बना लें। तो देखिए इस तरह से हमें ये मिलाते हुए लाइन बनानी है। अब हम एक निशान ऊपर की तरफ इलास्टिक डालने के लिए लगाएंगे। तो ये दो इंच हम एक्स्ट्रा लेंगे क्योंकि यहाँ पे हम नेफा बनाएंगे और इसमें हम इलास्टिक डालेंगे। आप चाहे तो नाड़ा डाल सकते हैं या फिर इलास्टिक डाल सकते हैं। तो ये दो इंच मैंने एक्स्ट्रा लिया है और इसमें इस तरह निशान बना के लाइन बना दी है। अब हम इसकी कटिंग करेंगे। तो देखिए यहाँ ऊपर से यहीं से हम कटिंग करना शुरू करेंगे। अब इसी तरह यहाँ से भी जैसे जैसे निशान बने हैं इसी तरह से हम इसमें कटिंग कर देंगे। तो ये मैंने कटिंग कर ली है। अब नीचे मोहरी से हमें ये पौना इंच के करीब एक्स्ट्रा लेते हुए कटिंग करनी है।
अब ये कटिंग कर ली है। अब हम ऊपर की तरफ से जो ये कपड़ा कम पड़ रहा है यहाँ पे हम एक्स्ट्रा कपड़ा लगाएंगे। तो पहले हम यहाँ पे ये जो बंद हिस्सा है इसको यहाँ से बीच में से कटिंग कर देंगे। अब देखिए इस तरह से कटिंग करने के बाद अब यहाँ पे हम एक्स्ट्रा कपड़ा लाएंगे। तो जो हम कपड़ा लगाएंगे वो हम आधा इंच ऊपर की तरफ चढ़ाते हुए लगाएंगे। तो देखिए यहाँ पे मैं आधा इंच ऊपर की तरफ निशान लगा लूँगी। तो इस तरह से हमें ये निशान लगा लेना है। अब जब हम कपड़ा लेंगे तो वो लेंगे हम कनी की साइड से। तो देखिए जो हमारी ये कनी आ रही है तो ये मैंने डबल में कनी की साइड से कपड़ा ले लिया। अब इसको इस तरह से ऊपर रखेंगे। रखने के बाद हम इसमें निशान लगाएंगे। तो देखिए बिल्कुल हमें सीधा निशान लगाना है। तो यहाँ से हमने ये निशान लिया था साढ़े तेरह इंच का, तो यहाँ पे हमने साढ़े तेरह इंच पे यहाँ पे निशान लगाया है और फिर नीचे से तो पहले वहाँ से देख लेंगे, फिर यहाँ पे इसी हिसाब से यहाँ पे निशान लगा लेंगे। तो देखिए मैंने ये सीधा इस तरह से निशान लगा लिया है। अब हम स्केल से सीधी लाइन बना लेंगे, इसी तरह वहाँ से और इसी तरह ये इधर की साइड से। तो ये निशान लगा लिया है। अब हम इसकी कटिंग कर देंगे। तो ये हमारे ऊपर की साइड के जो जहाँ पे हमारा ये बड़ा कट आ रहा था, बड़ा कपड़ा कम पड़ रहा था, तो ये हमारा ये बड़े वाले पार्ट के लिए दो कटिंग हो गई है। अब जो हमारे ये छोटा में एक्स्ट्रा कपड़ा कम पड़ रहा था तो यहाँ से भी हम कनी को इसी तरह से रखते हुए कपड़े को लगाएंगे। तो यहाँ पे मैंने ये आधा इंच ऊपर चढ़ा दिया और फिर चौक से ही इसी तरह से हमें ये सीधी सीधी इस तरह से लाइन बना देनी है और लाइन बना के इसकी कटिंग कर देंगे। तो ये हमारा छोटा वाला कट है। अब देखिए ये हमारे दो कट हो गए, एक छोटा वाला और एक ये बड़ा वाला। इसे हम बाद में सिलाई लगा के जोड़ लेंगे। तो पहले हम जो ये फिटिंग के निशान लगाए हैं यहाँ पे हम कट लगाएंगे। तो इधर की सब भी और ये जो भी हमारे निशान है यहाँ सब जगह हम ये छोटे-छोटे कट लगा लेंगे। अब देखिए मैंने ये कट लगा लिए हैं। अब मैं इसको खोल के दिखाती हूँ। तो देखिए खोलने के बाद ये इस तरह से आएगा। तो अब देखिए ऊपर की तरफ हमारे जो ये कपड़ा कम पड़ रहा था तो यहाँ पे हम पहले ही इसको लगा के पिन से अटैच कर देंगे, जिससे हमें सिलाई करते हुए बाद में आसानी होएगी। तो देखिए यहाँ पे मैंने ये पिन लगा दी है। तो ये हमारा एक तरफ का लग गया। इसी तरह हम ये दूसरी तरफ का भी लगा लेंगे। तो इसको इस तरह से मिलाते हुए हम ये पिन से अटैच कर लेंगे। इससे हमें फिर बाद में सिलाई करेंगे तो बहुत ही आसानी रहेगी। अब जिस तरह से हमने यहाँ पे पिन लगा के ये कपड़ा अटैच करा है, इसी तरह से हम ये दूसरी तरफ भी कर लेंगे। तो देखिए मैंने यहाँ पे भी दूसरी तरफ भी ये पिन लगा दी है। अब ये पिन लगाने के बाद अब हम इसको फिर से अलग-अलग पार्टों में ये डबल में मोड़ेंगे। तो इसको पहले हम एक पार्ट निकाल लेते हैं और इसको इस तरह से ऐसे मोड़ते हुए रख लेंगे। इसी तरह हम ये दूसरे वाले पार्ट को भी मोड़ते हुए रख लेंगे और फिर इसके ऊपर इस तरह से चढ़ाते हुए हमें ये रखना है। तो हमें बिल्कुल ध्यान रखना है कि हमारे कट से कट मिलने चाहिए। इसके बाद हम इसको ऐसे थपथपा देंगे। तो देखिए थपथपाने के बाद दूसरी तरफ भी हमारे ये इसी तरह के निशान बन गए। अब इन निशानों को गहरा कर लेंगे।
तो ये हमारे इसी तरह से हमारे ये दूसरी तरफ भी फिटिंग के निशान लग गया। अब ये हमारी पूरी कटिंग हो गई है। अब मैं आपको इसको सिल के दिखाती हूँ। तो देखिए सबसे पहले मैंने इसका एक पार्ट ले लिया है। तो पहले हम एक पार्ट को पूरे अच्छे से सिल लेंगे। तो जहाँ मैंने ये पिन लगाई थी तो पिन को निकालते हुए हमें यहाँ पे ये सिलाई लगा लेनी है। इसी तरह से हम ये दूसरी तरफ भी सिलाई कर लेंगे। अब देखिए हमारी ये दूसरी तरफ भी सिलाई हो गई है। अब सिलाई करते हुए हमारे ये ऊपर की तरफ एक्स्ट्रा कपड़ा निकल रहा था तो हम इसकी सिलाई कर देंगे। तो इन कोनों को हम इस तरह से काट देंगे। इसी तरह हम ये दूसरी तरफ भी कोनों को निकलते हुए को काट देंगे। अब ये मैंने काट दिए हैं। तो अब हम इसके नीचे की तरफ मोहरी की तरफ हम पहले सिलाई लगाएंगे। तो देखिए दोस्तों हमारे ये पूरा कपड़ा स्ट्रेचेबल हो जाता है क्योंकि हमने ये उरेब काटा है। तो ये देखिए मैं आपको खींच के दिखाती हूँ। तो ये पूरा कपड़ा हमारा ये इस तरह से स्ट्रेचेबल हो जाएगा। तो अब जो हम इसमें सिलाई लगाएंगे तो वो थोड़ी खींचते हुए लगाएंगे। तो पहले हम देखो इसको मैं सिलाई करके दिखाती हूँ। तो इसे हम डबल में फोल्ड कर लेंगे। अब फोल्ड करने के बाद हम जब सिलाई लगाएंगे तो कपड़े को हल्का सा खींचते हुए लगाएंगे। तो देखिए इस तरह से हमें खींचना है और फिर सिलाई लगानी है। इसी तरह से हमें ये पूरी मोहरी के कपड़े को ऐसे खींचना है और खींचते हुए हम ये पूरे में सिलाई लगा लेंगे। तो देखिए इस तरह से हमने ये सिलाई लगा ली है। अब सिलाई लगाने के बाद थोड़ा सा हमारे ये कपड़ा खिंचा हुआ सा होता है तो हम दोबारा से मोहरी का निशान लगाएंगे। तो अब देखिए मैं आपको दिखाती हूँ इंची टेप रख के। तो देखिए हमारे ये इतना बढ़ गया था। तो हमने यहाँ पे पाँच इंच पे मोहरी ली थी, तो पाँच इंच पे निशान लगा के इसको इस तरह से मिला देंगे। इससे क्या होता है हमारे नीचे की ये फिटिंग में रहती है। अब इस तरह निशान लगाने के बाद अब हम इसकी फिटिंग का निशान लगाएंगे। तो यहाँ से पहले हम इसके पक्का कर लेते हैं। अब पक्का करने के बाद जब हम सिलाई लगाएंगे वो थोड़ा खींचते हुए लगाएंगे। तो देखिए यहाँ से हमने ये हल्का सा ऐसे खींच रहे हैं और खींचने के बाद ही सिलाई लगा रहे हैं, क्योंकि हमारी ये पूरी उड़े पजामी होती है तो थोड़ा खींचते भी हमें ये सिलाई लगानी होती है। तो ये मैंने पूरे में सिलाई लगा ली है। अब देखिए मैं आपको खींच के दिखाती हूँ। तो देखिए ये इस तरह से ऐसे खींचता है। अगर हम खींचते हुए सिलाई नहीं लगाएंगे तो हमारे ये धागे टूट जाएंगे, तो इसलिए हमें इस तरह से सिलाई लगानी है। अब जिस तरह से मैंने ये एक पार्ट तैयार करा है इसी तरह से मैंने ये दूसरा पार्ट भी तैयार कर लिया है। अब हम इसमें आसन की सिलाई हमने छोड़ दी थी, बाकी हमने ये पूरी सिलाई कर ली थी। अब आसन की सिलाई को ऐसे बीच में से इस तरह से लेंगे। तो देखिए हमारी जो ये बीच की सिलाई है इसी तरह से हम ये दूसरे पार्ट की भी बीच की सिलाई को इस तरह से मिला लेंगे। तो मिलाते हुए हमें इस तरह से पकड़ते हुए ऐसे मिलाते ले जाना है और फिर यहाँ पे हमें सिलाई लगानी है।
देखिए इस तरह से मिलाते हुए हमें ये पूरे में ये ऐसे सिलाई लगानी है। अब मैं आपको सिल के दिखाती हूँ। तो देखिए हमारे ये जो बीच का आसन की जो सिलाई है, इसी तरह हम ये दूसरे पार्ट की भी सिलाई को मिला लेंगे इसी के संग, और मिलाते हुए हमें यह बीच में से ही सिलाई शुरू करेंगे। तो ये हमने ये आसन के बीच में से ही सिलाई शुरू करी है। अब यहाँ से शुरू करते हुए हमें ये मिलाते हुए सिलाई लगा लेंगे। अब देखिए एक सिलाई लगा ली है। अब हम पलट के एक सिलाई और लगा लेंगे। ये हम डबल में सिलाई लगाएंगे। अब यहाँ पे आने के बाद अब दूसरी साइड भी हमारे यहाँ पे सिलाई लग जाएगी। अब देखिए यहाँ तक सिलाई आने का फिर घुमा लेंगे और फिर यहाँ की तरफ से भी हम डबल कर देंगे। तो ये हमारी देखिए बीच में इस तरह से सिलाई लग गई है। अब हम इस पजामे को सीधा कर लेंगे। तो ये मैंने सीधा कर लिया है। अब देखिए हमारे बीच में सिलाई शुरू करी थी, तो देखिए हमारी ये बिल्कुल एक साथ सिलाई आई है। अब हम इसमें नेफा बनाएंगे इलास्टिक डालने के लिए। तो देखिए मैंने जो ये निशान लगाया था यहीं से हम इसको मोड़ लेंगे और मोड़ने के बाद आधा इंच अंदर की तरफ मोड़ते हुए हम इसमें सिलाई लगाएंगे। ये पूरा उरेब होता है, तो हमें जो नेफा बनाते हुए हमें ध्यान से धीरे धीरे करते हुए पकड़ मोड़ते हुए सिलाई लगानी है, नहीं तो फिर झोल आ जाएगा। तो बिल्कुल आराम आराम से ऐसे धीरे धीरे मोड़ते हुए हमें ये पूरे में सिलाई लगानी है। तो देखिए ये मैंने पूरे में सिलाई लगा ली है। अब इतना हिस्सा हमने छोड़ दिया है इलास्टिक डालने के लिए। तो ये मैंने सवा इंच की चौड़ी इलास्टिक ली है। इलास्टिक हम कमर के हिसाब से लेते हैं, तो जहाँ पे हम पहनते हैं वहाँ से आप कमर का नाप ले लें, फिर उसमें से पाँच इंच कम कर दें। जैसे मेरी इसमें अड़तीस है तो अड़तीस में से मैं इसमें पाँच इंच कम कर दूँगी, तो ये आ जाएगा तैंतीस इंच। तो तैंतीस इंच के हमने ये इलास्टिक लेनी है। तो यहाँ से अब हम इसकी कटिंग कर देंगे। कटिंग करने के बाद अब हम पिन लगा के इसमें इलास्टिक को डालेंगे। तो देखिए इस तरह से हमें ये पूरे में इलास्टिक डाल लेनी है। तो ये मैंने अब ये पूरे में इलास्टिक डाल ली है। अब इसको इस तरह से मिलाते हुए देखिए इस तरह से मिलाते हुए हम इसमें सिलाई लगा लेंगे। अब मैंने इसमें ये सिलाई लगा ली है। अब सिलाई लगाने के बाद इसको अंदर कर देंगे। तो देखिए ये अंदर कर दिया है। तो जो ये खुला हिस्सा था इसमें भी यहाँ पे हम सिलाई लगा लेंगे। तो ये सिलाई लगा के हमने इसको बंद कर दिया। अब इसको इलास्टिक को हम खींचेंगे। तो देखिए हमें ये दोनों तरफ से ऐसे करते हुए इसको खींचना है और खींचने के बाद अब एक सिलाई हम बीच में लगाएंगे। तो ये बिल्कुल बीच में हम दोनों तरफ से खींचते हुए इलास्टिक को सिलाई लगानी है। तो इस तरह से हम ये पूरे में लगा लेंगे। तो देखिए दोस्तों मेरी ये पूरी पजामी सिल के तैयार हो गई। ये पजामी बिल्कुल लेगिंग की तरह सिल के तैयार हुई है और ये पहन के भी काफ़ी अच्छी लगती है। तो देखिए बीच में से भी हमारा ये थोड़ा सा ये ढीलापन सा है, जिससे पहनने में हमें ये कंफर्टेबल रहती है। तो आप इस तरह से लेगिंग बनाएंगे तो आपको काफ़ी कंफर्टेबल लगेगी। वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ कमेंट में बताएं, साथ ही वीडियो लाइक और सब्सक्राइब।